नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सिविल 101 में। मेरा नाम है Sandeep Jyani. कैसे हैं आप सभी लोग? A very good evening to all of you. आज के इस session में बात करेंगे दोस्तों RAILWAY ENGINEERING की। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी ये SSC JE 2022 की जो सीरीज है इसके अंदर आज session नंबर 15 है और जो सब्जेक्ट हम शुरू कर रहे हैं वो RAILWAY ENGINEERING है। RAILWAY ENGINEERING की अगर मैं बा-, अगर मैं बात करूं तो it is a part of transportation engineering. Transportation engineering में हमें क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या हम पढ़ चुके हैं इसकी बात करें अगर, तो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के अंदर सो फार ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के अंदर अब तक हम हाईवे पढ़ चुके हैं, हाईवे का ज्योमेट्रिक डिजाइन पढ़ चुके हैं, ट्रैफिक इंजीनियरिंग हम पढ़ चुके हैं और ट्रैफिक सिग्नल्स या जो ट्रैफिक कंट्रोल डिवाइसेस हैं उनका हम डिजाइन कर चुके हैं। Then talking about next subject जो हमारा है रेलवे, इसको आज हमने शुरू किया है, आज फर्स्ट session है, वैसे ओवरऑल सीरीज का फिफ्टींथ नंबर session है ये। RAILWAY ENGINEERING के बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो हम पढ़ेंगे पेवमेंट मटेरियल और उसका डिजाइन भी। हालांकि पेवमेंट डिजाइन वाला पोर्शन जेई के अंदर लिमिटेड सी चीजें पूछता है, पढ़ सारा लेंगे लेकिन फोकस उस पार्ट के ऊपर करेंगे। सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। ठीक है, चलो पेवमेंट डिजाइन पढ़ेंगे ना, अभी बता रहे हैं आपको, आप सुनिए तो सही। बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Unacademy ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो आप Unacademy ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, जिससे कि आप Unacademy के ऊपर जो भी हमारी फ्री special क्लासेस जो शाम को 7 बजे चलती हैं वो भी आप पढ़ पाएं और साथ ही साथ में Unacademy की जो सब्सक्रिप्शन वाली क्लासेस हैं वो भी आप पढ़ पाएं। Special क्लास के अंदर फ्री क्लास होती है, उसके अंदर हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करते हैं। जैसे आज RAILWAY ENGINEERING पढ़ा तो कल शाम को 7 बजे Unacademy की special क्लास के अंदर हम इसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस या फिर अगर किसी टॉपिक को और अच्छे से समझने के लिए कोई मेंस के क्वेश्चन की आवश्यकता है तो वो हम पढ़ेंगे। तो special क्लास का टाइमिंग हमारा 7 पीएम पर रहता है। Unacademy की जो प्लस क्लास है या सब्सक्रिप्शन वाला session है उसका टाइम 5 पीएम टू 7 पीएम है। तो उसके अंदर अभी सर्वेइंग चल रहा है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो। अलॉन्ग विद that batches चल रहे हैं, बैचेस के अंदर अलग-अलग एजुकेटर अलग-अलग सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं, अगर आपको वो भी पढ़ना है तो आप वहां पर पढ़ सकते हैं। Unacademy सब्सक्रिप्शन के लिए आप कोड यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन, जिससे आपको 10% इंस्टेंट ऑफ मिल जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप अल्टीमेट कॉम्बैट होने वाला है SSC je 2022 का सेवेंथ ऑफ अगस्त को, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बस वो टेस्ट देना है आपको। टेस्ट देके आप Unacademy स्कॉलरशिप्स और बहुत सारे प्राइजेस जो हैं वो आप जीत सकते हैं। सो 40 क्वेश्चंस होंगे, 60 मिनट्स के अंदर होंगे, सेवेंथ ऑफ अगस्त को ये होने वाला है। अब बात करते हैं दोस्तों कुछ चीजों की, रेलवे, इंडियन रेलवेज के बारे में बात कर लेते हैं। RAILWAY ENGINEERING पढ़ने से पहले यहाँ पे कुछ जानकारियां हैं, ऐसी जानकारी जो जरूरी नहीं एग्जाम में पूछी जाए, बस आपकी जिज्ञासा के लिए कि अगर आपको इंडियन रेलवेज के बारे में जानना है। बहुत सारी चीजें अगर आप इंटरनेट के ऊपर सर्च करते हैं तो कई बार उसके अंदर ऐसा डेटा आता है जो पुराना डेटा होता है। अगर आपको अपडेटेड डेटा चाहिए तो मैं फिर से जो लाइन में हमेशा बोलता हूं, चाहे आप अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप कोई नोटिफिकेशन देख रहे हैं, चाहे आप कोई सिलेबस देख रहे हैं, चाहे आपको किसी पर्टिकुलर एग्जाम डिपार्टमेंट इनसे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो हमेशा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट्स पर जाएं और वहां से चेक करना चाहिए। सिमिलरली इंडियन रेलवेज की वेबसाइट पे आप जा सकते हैं और वहां पे आपको इंडियन रेलवेज की ईयर बुक जो है वो आपको मिल जाएगी। तो जो भी हम पढ़ते हैं मैं उसका सोर्स आपको हमेशा जरूर बताता हूं, जिससे कि अगर आपको खुद को भी जरूरत पड़े कि कभी कहां से रेफर करना है, कहां से डायरेक्शन मिलेगी, so you can refer. So Indian railways की वेबसाइट पे जाके आपको वहां पर ईयर बुक जो है वो मिल जाएगी। तो जो लास्ट अपडेटेड है वो 2021 वाली अपडेटेड है, उसके बाद नेक्स्ट जब आ जाएगी तो वो आप रेफर कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग कुछ डेटा है। अब ये डेटा सिर्फ आपकी जानकारी के लिए है, जरूरी नहीं है आपको इसको वन बाय वन सब कुछ याद करना है। So this is just for an information. For example कि अगर आप रेल नेटवर्क की बात करेंगे, रेल नेटवर्क की बात करेंगे, जैसे अगर आप कोई बुक उठाते हैं तो RAILWAY ENGINEERING की अगर आपने कोई बुक उठाई तो वो बुक तो जिस ईयर के अंदर पब्लिश हुई होगी उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर डेटा मेंशन होगा, तो रिसेंट डेटाज आपको यहां से मिलते हैं। तो अगर रेल नेटवर्क की हम बात करें तो रेल नेटवर्क जो है broad gauge, metre gauge, narrow gauge, ये क्या होते हैं? डिपेंडिंग अपॉन जो दो रेल्स के बीच की दूरी होती है वो गेज बोलते हैं, उसको डिस्टेंस बोलते हैं। दो रेल, एक चीज तो है हमारे पास, अब कुछ चीजें आप समझ लीजिए। अगर हम बोलेंगे रेल, अब वैसे तो हम लो पथगामिनी या फिर रेलगाड़ी ये शब्द यूज करते हैं। रेल का मतलब यहां पर हो जाएगा, जब हम इंजीनियरिंग की बात कर रहे हैं तो अब हमें पता होना चाहिए रेल क्या है, ट्रेन क्या है, वैगन क्या है, लोकोमोटिव क्या है, इन सब के बारे में पता होना चाहिए। रेल की अगर हम बात करेंगे तो रेल का मतलब हो जाएगा कि सिर्फ पटरी की बात हो रही है, वो स्टील के सेक्शन की बात हो रही है जिसके ऊपर रेलवे व्हीकल मूव करेगा। और अगर हम बात करते हैं ट्रेन की, तो ट्रेन बेसिकली क्या होती है? ट्रेन तो आप जब बचपन में बच्चे थे, बचपन में सारे बच्चे होते हैं, तो उस टाइम गेम खेलते थे तो ट्रेन बनाते थे, एक के पीछे एक जो है मूव करना। तो ट्रेन का मतलब है series of wagons, series of vehicles, series of load जो है वो मूव कर रहा है। रेल सिर्फ ये सेक्शन, ट्रेन मतलब सीरीज ऑफ वैगन्स या व्हीकल्स हो जाएगा यहां पर। और लोकोमोटिव बोलते हैं इंजन जो होता है उसको। बाकी जो बोगीज कह लीजिए, वैगन्स कह लीजिए, कोचेज कह लीजिए, ये व्हीकल्स हो जाएंगे जो इंजन के पीछे पीछे चलते हैं। क्लियर?
पिक्चर दिखा दीजिएगा। ठीक है दोस्त, रेल की पिक्चर दिखा देंगे। आपने अगर नहीं देखी है अब तक, फ्लाइटों पे ही चढ़ते हैं, रेल नहीं देखी है हमने, ट्रेन नहीं देखी है, फिर उसकी पीडीएफ भी दे देंगे, वो भी आप देख लीजिएगा। इंडियन रेलवेज ईयर बुक के बारे में बात कर रहे हैं, जहां से हमें ये जानकारियां मिलती हैं कि ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज के करस्पॉन्डिंग अगर हम देखें तो कितना किलोमीटर स्ट्रेच जो है वो 2019-20 के अंदर रहा, तो वो था लगभग लगभग चौसठ हजार, तिरसठ हजार नौ सौ पचास किलोमीटर। फिर कुछ और इंक्रीज हो गया लगभग 500 किलोमीटर के आसपास, तो 2020-21 के साल के अंदर 64,403। क्लियर? चलो अब ये हो गया ब्रॉड गेज की बात। मोटे मोटे तौर पे बस ऐसे ही इंटरेस्ट के लिए देख रहे हैं ये सब। अब ये अगर पूछने को पूछ ले एग्जाम में, लेकिन चांसेस तो नहीं होते हैं ऐसी चीजें पूछने के, लेकिन हमारी जानकारी के लिए। मीटर गेज की अगर मैं बात करूं तो मीटर गेज जो है वो बहुत कम रहा है। मीटर और नैरो गेज जो है ना, ये कम डेवलप्ड एरियाज जो थे ना उनके अंदर उनके लिए बनाया गया था, लेकिन धीरे धीरे यही प्रॉब्लम क्रिएट करने लग गए कि अब अगर रेलवे व्हीकल हम बिल्ड करें तो दो रेल्स के बीच का जो डिस्टेंस होता है ना उसे गेज बोलते हैं हम। तो ब्रॉड गेज जो आपके पास है इसका डिस्टेंस ज्यादा होगा, मीटर गेज का कम, नैरो का उससे भी कम। तो अब हमें जो व्हीकल्स बनाने पड़ेंगे वो उसी के करस्पॉन्डिंग बनाने पड़ेंगे। अब एक रेल लेंथ के बाद नेक्स्ट अगर मान लीजिए आपने पॉइंट ए से बी, कोई सिटीज थे, सिटी ए से लेके बी के बीच तक तो ब्रॉड गेज है, फिर बी से लेके सी के बीच में जो है वो वहां पर लेट से मीटर गेज वाला नेटवर्क है, तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है कि अब आपको पूरी की पूरी ट्रेन चेंज करनी पड़ेगी। अगर पैसेंजर्स हैं तो पैसेंजर्स को चेंज करना पड़ेगा यहाँ पर, अगर इसके अंदर गुड्स हैं, सामान है तो उसको इसके अंदर लोड करना पड़ेगा। काफी सारी प्रॉब्लम्स होती है, मेंटेनेंस में प्रॉब्लम आती है और फर्दर नए कोचेस डेवलप होंगे उनके अंदर प्रॉब्लम आती है। तो धीरे धीरे ये सिस्टम 1992 के बाद ये जो मीटर और नैरो था ये बंद कर दिया गया और अब ब्रॉड गेज ही चल रहा है और जो एग्जिस्टिंग वाले थे उनको भी रिप्लेस किया जाने लगा। तो इसीलिए ये 2112, ये 1588, ये बहुत बहुत कम जो है ये रह गया, आने वाले टाइम में और कम हो जाएगा। ऑल गेजेस की अगर हम बात करें तो लगभग 68 एट प्रेजेंट अगर हम बात करें तो 68 के 68,000 किलोमीटर लेंथ के अंदर हमारा इंडियन रेलवे नेटवर्क जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है। अगर ये तो हो गया broad gauge, metre gauge, narrow, सारे ट्रैक्स को अगर हम मिला दें, सारे ट्रैक्स को अगर हम मिला दें, पैरेलल दो चल रहे हैं, तीन चल रहे हैं, अगर मार्शल यार्ड्स के अंदर है, रेलवे स्टेशन के ऊपर एडिशनल जो भी है, सबको अगर मिला दिया जाए तो जो हमारे पास रनिंग ट्रैक ऑल गेजेस के अगर हम मिलाएं तो वन लाख किलोमीटर के पास one lakh eight hundred sixty six. Total track kilometres, total all gauges को अगर हम मिलाएं, ये रनिंग वाले ट्रैक्स हो गए, एडिशनल सारे जितने भी टाइप के हों वो सब मिला दें अगर तो एक लाख छब्बीस हजार छह सौ ग्यारह।
इलेक्ट्रीफाइड रूट कितना है इसके अंदर? 44,000। अब आप ये भी चीज नोट करिएगा इसके अंदर कि 39,329 से अपग्रेड कर दिया गया, लगभग 5 से 6,000 को जो किलोमीटर है उसकी लेंथ इंक्रीज हुई है सिर्फ एक साल के अंदर। तो ये भी देख सकते हैं कि हम डीजल इंजन से फर्दर आगे शिफ्ट हो रहे हैं इलेक्ट्रिक इंजन के ऊपर। तो ये कुछ कुछ चीजें हैं जैसे जो ऑब्जर्व करने वाली हैं, इनमें ऐसे कुछ याद रखने वाला आपको नहीं है। अगर रोलिंग स्टॉक की बात करें, रोलिंग स्टॉक जो मूव कर रहे हैं, जो व्हीकल्स, रेलवे व्हीकल्स जो मूव कर रहे हैं, तो स्टीम इंजन हमारे पास कितने थे? 39, 39, इनके अंदर इंक्रीज ऑब्वियसली नहीं होना था। 2019-20 में भी इतने, उसके बाद नेक्स्ट ईयर 2021 के अंदर भी इतने। फिर उसके बाद नेक्स्ट अगर हम देखें डीजल इंजन, इसके अंदर 58, 5898, ये कह लीजिए लगभग 6000 के आसपास से ये क्वांटिटी 5000 के आसपास हो गई। इट मींस अगेन डीजल वाले जो भी हमारे लोकोमोटिव है, इंजन जो है उनके अंदर कमी आ रही है। और अगर इलेक्ट्रिक की देखें हम तो इलेक्ट्रिक इंजन जो है उसके अंदर क्वांटिटी जो है 6792 से लेके 7587 पे ये मूव कर रहा है। तो ओवरऑल आप ये कह सकते हैं इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ जा रहे हैं। वैगन्स की अगर हम बात करें तो वैगन्स तो ऑब्वियस सी बात है, नई नई ट्रेन्स आती हैं, नई नई ट्रेन्स आएंगी तो उनके पीछे जो अटैच होने वाले वैगन्स हैं वो भी नए फॉर्म होंगे, उनकी क्वांटिटी तो ईयर बाय ईयर इंक्रीज करनी ही करनी है। Next number of coaches, passenger वाले जो हैं, अदर कोचिंग व्हीकल्स हैं, EMU, D, MEMU, ये सब क्या है? What is EMU, MEMU, ये सब याद नहीं रखना, वैसे ही आपसे जेनरिक पूछ रहा हूं मैं आपसे। What is EMU, MEMU? EMU basically electric units के बारे में बारे में आपको बता रहा है। Electric multiple unit, electrically operated अगर इंजन है, ठीक है, सेल्फ प्रोपेल्ड इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड अगर इंजन है तो वो हो जाएगा। MEMU ग्रीन एनर्जी से आने वाले टाइम में आप चला देंगे दोस्त, मतलब आने वाले टाइम में ऑब्वियसली इसके ऊपर बहुत सारे वर्क जो है वो चल ही रहे हैं। MEMU main line electric multiple unit होती है। तो ये बेसिक डेफिनेशंस हैं जो फर्दर आगे कैटेगराइजेशन जो कोचेज हैं उनको कैटेगराइज करने के लिए ये बताया गया है। रेल कार्स जो हैं इनकी क्वांटिटीज आपको मेंशन कर रखी है, तो ये सब याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर कभी रेफर करना पड़ जाए, आपको कोई डेटा देखना पड़ जाए तो आप यहां से देख सकते हैं। इंडियन रेलवेज की जो ईयर बुक है उसके अंदर ये सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। लोको यूटिलाइजेशन कितना है, कितना ट्रैक्टिव एफर्ट पर लोको लगाना पड़ता है, ब्रॉड गेज के लिए केजीज के अंदर 39,000 इतना था, अब कितना है, मीटर गेज के लिए एंड सो ऑन। तो ये सारी जानकारी, डीजल के अंदर कितने यूज हो रहे हैं, इलेक्ट्रिक के अंदर कितने यूज हो रहे हैं, ये आपको सारा डेटा उसके अंदर मिल जाएगा। तो ये पीडीएफ में मिल जाएगा। अगर आप जिज्ञासु हैं, अगर आपको जानना है बहुत सारी और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन, मेन मेन काम की इंफॉर्मेशन जो जिज्ञासा के दायरे के अंदर भी आती है, तो वो सारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फ्राइट रेवेन्यू जो है वो कितना जनरेट होता है ये भी आपको मिल जाएगा, जो गुड्स के थ्रू हो रहा है। पैसेंजर्स की अगर हम बात करें वो वॉल्यूम लगभग कितना है ये आपके पास आ जाएगा यहाँ पर। ट्रेन एक्सीडेंट जो है वो भी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो एक चीज ये बहुत अच्छी है नोट करने वाली यहाँ पर, एक्सीडेंट पर मिलियन ट्रेन किलोमीटर्स कितना है, कॉलिजन्स, डीरेलमेंट मतलब डीरेल हुई, रेल से पटरी से उतर गई, कॉलिजन कितने हुए। अगर हम बात करें 5 कॉलिजन आउट ऑफ, और लास्ट 2020-21 के अंदर तो जीरो ही हुए, या यूं कह लीजिए कि उस टाइम तो चलो फिर भी कोविड वाला टाइम भी चल रहा था, ट्रेन तो जो थोड़ी कम थी, लेकिन as compare to road accidents comparison कर लीजिए कि ये कितना है, गिने चुने नंबर जो है वो हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये कुछ कुछ अच्छी बातें हैं। हम हमेशा नेगेटिव चीज़ें इजीली दिख जाती हैं, हमें क्रिटिसाइज करना आसान होता है, तो इसीलिए हम वही सारी चीज़ें देखते हैं। इंडिया में मैनेजमेंट ऐसा है, इंडिया के अंदर सरकार ऐसी है, सारी चीज़ें चलो ठीक है, कहीं ना कहीं वो एक पॉजिटिव लेवल वाला जो क्रिटिसिज्म है वो भी इंपॉर्टेंट होता है फॉर डेवलपमेंट या फॉर ग्रोथ, लेकिन कहीं ना कहीं जो पॉजिटिव चीज़ें होती हैं वो भी हमें डेफिनेटली देखनी चाहिए। जैसा कि यहाँ पे एक अच्छा एग्जांपल है, ट्रेन एक्सीडेंट्स की क्वांटिटी देख लीजिए एज कंपेयर टू रोड, और या फिर आप इनको कंपेयर कर लीजिए कि साल दर साल घटो घटाई है या रिड्यूस ही हुआ है, तो वो भी एक अच्छी चीज़ है। Density, competition of fuel energy by locomotive, ये कितना है ये सारा आप देख सकते हैं। प्लांट एंड इक्विपमेंट के ऊपर लगभग कितना खर्च हुआ है ये अगर आपकी जानने की इच्छा है वो आप देख सकते हैं। ऑपरेशन के ऊपर कितना हुआ है ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। वॉल्यूम ऑफ ट्रैफिक कितना रहता है, tons originating, net ton kilometre, employment and wages, सब के बारे में सारी जानकारियां यहाँ पर मोटे मोटे तौर पे जो भी जिस एस्पेक्ट से, लोडिंग के एस्पेक्ट से, लेंथ के एस्पेक्ट से, फाइनेंशियल एस्पेक्ट से, जो भी इंडियन रेलवे के जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आई रिपीट वंस अगेन, जरूरी नहीं है ये सारी चीजें एग्जाम के अंदर पूछे, ये बस आपकी बेसिक जानकारी के लिए, अगर आपको कुछ रेफर करना हो तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। हमारा सब्जेक्ट यहाँ से स्टार्ट होता है। RAILWAY ENGINEERING की अगर हम बात करें तो RAILWAY ENGINEERING वो सब्जेक्ट है जिसमें हमें मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्ट के अंदर, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के अंदर रेलवे के थ्रू क्या क्या एक CIVIL ENGINEERING को पता होनी चाहिए चीजें। अब इसमें मैकेनिकल वाले एस्पेक्ट भी आ जाते हैं। अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से या मैकेनिकल एस्पेक्ट से अगर रेलवे को पढ़ेंगे तो वो अलग स्टडी होगी, CIVIL ENGINEERING के एस्पेक्ट से अगर हम पढ़ेंगे तो वो हमारी अलग स्टडी हो जाएगी। तो हम सिविल वाले पोर्शन के ऊपर ही फोकस्ड रहेंगे। यहाँ पर तो RAILWAY ENGINEERING की बात करें, कुछ फैक्ट्स हमने इंडियन रेलवेज की बात कर ली। अगर हम ओवरऑल ग्लोबल लेवल पे हम बात करें तो जो modern steam engine, steam engine फिर फर्दर उसके अंदर रिफॉर्म्स जो हुई वो जॉर्ज स्टीफनसन ने इंग्लैंड के अंदर 1814 के अंदर बनाया था। फर्स्ट ट्रेन जो चली थी वर्ल्ड की, अब ये हो सकता है ऑब्जेक्टिव में कहीं ना कहीं पूछ ले, रेलवे जैसे एग्जाम्स में पूछ सकता है। So first train of the world was successfully run on twenty seventh of September 1825, कहां से कहां तक? स्टॉकटन और डार्लिंगटन के बीच में ये चली थी। इंडिया के अंदर अगर हम बात करें तो बॉम्बे टू थाने, उस टाइम पे मुंबई बॉम्बे था, तो बॉम्बे टू थाने चली थी अप्रैल 16 1853 को। टोटल स्ट्रेच जो था वो लगभग 34 किलोमीटर का एक स्ट्रेच था, जिसके अंदर एक इंजन था और चार कोचेस थे उसके पीछे, वो ट्रेन चली थी। क्लियर? नेक्स्ट, जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया वो इस session को लाइक कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो under single management, under single management की अगर हम बात करें तो सिंगल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग हम बता रहे हैं इंडियन रेलवे सिस्टम जो है वो एशिया के अंदर बिगेस्ट है और वर्ल्ड के अंदर सेकंड लार्जेस्ट है। किसके अकॉर्डिंग? सिंगल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग, सिंगल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग बता रहे हैं हम। क्लियर? फर्स्ट यूएसए, ठीक है, वो अगर ओवरऑल बात करें रेल नेटवर्क की तो उसके अकॉर्डिंग आ जाता है आपका यूएसए आ जाता है, चाइना आ जाता है, रशिया आ जाता है, लेकिन सिंगल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं। और ये डेटा भी जो है ये ऐसे नहीं कि किसी किताब से एज इट इज वो वाली चीज है, जो रियल टाइम है, जो इंडियन रेलवेज की वेबसाइट के ऊपर है, ठीक है। तो जो ऑथेंटिक डेटा है वही आपके सामने है। सिंगल मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो इंडियन रेलवे सिस्टम जो है वो, अ, एशिया के अंदर बिगेस्ट और वर्ल्ड के अंदर सेकेंड लार्जेस्ट रहता है। अब बात करते हैं व्हाट इज परमानेंट वे, या फिर इसको शॉर्ट में पी वे भी बोल देते हैं। सबसे पहले एग्जिस्ट करेगा नेचुरल ग्राउंड, जिसे हम बोल देते हैं नेचुरल सबग्रेड बोल देते हैं, उसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर देंगे तो ग्राउंड लेवल आ जाएगा। इसके ऊपर नेचुरली अवेलेबल जो सॉइल होती है उसको अच्छे से अगर कॉम्पैक्ट कर दिया जाए तो हम उसे बोल देते हैं कि ये सबग्रेड है, नेचुरल सबग्रेड हो गया। इसके बाद यहाँ पे कॉम्पैक्टेड सॉइल हुई हमारे पास। कॉम्पैक्टेड सॉइल के ऊपर साइड स्लोप प्रोवाइड करते हैं two is to one, one vertical two horizontal इस स्लोप के साथ।
फिर इसके ऊपर आ जाता है बेलास्ट कुशन। बेलास्ट कुशन मतलब ये कह लीजिए ब्रोकन स्टोन्स होते हैं यहाँ पर, वो हम यूज करते हैं। इनके ऊपर इस्तेमाल किए जाते हैं स्लीपर्स, और स्लीपर्स के ऊपर आ जाती हैं रेल्स, रेल जिनके ऊपर हमारा रेलवे का जो व्हीकल है या ये कह लीजिए कि जो, अ, लोकोमोटिव है वो इसके ऊपर रन करेंगे यहाँ पर रेल्स के ऊपर। रेल्स के इनर सरफेस के बीच में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है कि what is gauge. Rail surface के, रेल्स के इनर सरफेस का जो बीच का डिस्टेंस होता है, the distance between inner faces और the running faces of rails is known as gauge. So gauge is the distance between two running faces of rails. तो इनके बीच के डिस्टेंस को हम बोलते हैं गेज डिस्टेंस, और इसी के करस्पॉन्डिंग हम यहाँ पर ये हमारी जो, अ, रेलवे लेंथ होती है या फिर रेलवे लाइन होती है उसको डिफाइन किया जाता है कि ये ब्रॉड गेज है, मीटर गेज है, नैरो गेज है, तो वो इसके करस्पॉन्डिंग हम यहाँ पर डिफाइन करते हैं। तो I repeat all the things once again. सबसे नीचे आपका नेचुरल ग्राउंड था, फिर जो नेचुरली अवेलेबल सॉइल है अगर उसको हम अच्छे से कॉम्पैक्ट कर दें तो उसको सबग्रेड बोल देते हैं। फिर उसके ऊपर बेलास्ट कुशन हमने लिया, बेलास्ट कुशन के ऊपर स्लीपर्स लगाए गए, स्लीपर्स के ऊपर रेल्स लगाई गई। अब इन रेल्स के ऊपर जब ट्रेन मूव करेगी तो ट्रेन इज काइंड ऑफ कि एक रोलिंग लोड है, और किसी एक पॉइंट के ऊपर अगर व्हील एग्जिस्ट करेगा, जैसे ये रेल चल रही है, अब साइड से ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये आपका यहां पर इंजन आ गया, लोकोमोटिव आ गया, इसके जो व्हील्स हैं किसी पर्टिकुलर एक पॉइंट के ऊपर आकर क्या कैसे एक्ट कर रहे हैं, कंसंट्रेटेड लोड की तरह एक्ट कर रहे हैं। ये कंसंट्रेटेड लोड इस रेल के ऊपर आया और ये रेल एक लाइन की तरह, लाइन लोड की तरह आ गया, और वो लोड कहां पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, इन स्लीपर्स के ऊपर आ जाएगा। ये स्लीपर इनको यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। जब इसको यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा तो ये बेलास्ट कुशन पर आएगा, बेलास्ट कुशन फर्दर नीचे सबग्रेड और बाद में जो नेचुरली अवेलेबल नेचुरल ग्राउंड है उसके ऊपर वो लोड डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा यहां पर। तो रेल्स, फिर उसके बाद स्लीपर्स, बेलास्ट कुशन, फिर उसके बाद सबग्रेड और बाद में जो आपकी जो नीचे नेचुरल सॉइल बच गई वो यहां पर एग्जिस्ट कर जाती है। ठीक है, अब बात करते हैं आगे एंड टू एंड। ये जो बेलास्ट कुशन का जो डिस्टेंस है, बेलास्ट कुशन के टॉप से इधर के टॉप, लेफ्ट से लेके राइट तक का अगर आप डिस्टेंस देखते हैं तो इसे हम क्या बोलते हैं, बेलास्ट शोल्डर बोलते हैं। और जितना आपने स्लीपर्स के बाद एक्सेस में बेलास्ट प्रोवाइड कर रखा है, ये ब्रोकन स्टोन्स प्रोवाइड कर रखे हैं जो आपको रेलवे ट्रैक के ऊपर दिखाई देते हैं, तो इसे क्या बोलते हैं, बेलास्ट सेस बोलते हैं। स्लीपर्स के बियॉन्ड या फिर इस रेल के बियॉन्ड जितना हमने एक्स्ट्रा यहां पर प्रोवाइड कर रखा है। बेलास्ट बेस हो जाता है कि बेलास्ट का जो बेस था वहां तक का जो डिस्टेंस है वो बेलास्ट बेस कहलाता है। और फॉर्मेशन विड्थ जो है वो फॉर्मेशन विड्थ जहां तक आपका ये सब ग्रेड था, जो सॉइल थी जिसको अच्छे से कॉम्पैक्ट कर रखा है, वो जो सब ग्रेड है इसकी जो विड्थ है, टॉप विड्थ, इसको हम कहते हैं फॉर्मेशन विड्थ बोलते हैं। तो ये सब combination, combination of rails fitted on sleepers resting on ballast and subgrade is known as the railway track, या फिर इसे परमानेंट वे हम बोलते हैं। तो ओवरऑल ये सबका कॉम्बिनेशन मिलकर क्या बन जाता है, परमानेंट वे। सिंपल, क्लियर होगा सबको? क्लियर? Okay, let's begin. उसके बाद बात आती है व्हाट इज गेज। गेज की अगर हम बात करें तो gauge is the distance between running edges of two rails. Running edge ही हम बार बार क्यों बोल रहे हैं? रनिंग एज इसलिए बोल रहे हैं कि जो रेलवे व्हीकल का जो व्हील होता है वो इस एज के अलोंग ज्यादा चलता है, इस एज के अलोंग हम रनिंग फेस उसको मानते हैं। Why? Because of the shape of the wheel of a railway vehicle. तो उसकी शेप जो होती है वो कैसी होती है? कुछ इस प्रकार से होती है। यहां पर फ्लेंज कुछ यूं, इस तरीके से कोनिकल सी शेप होती है, और वो कोनिकल शेप जो रन करेगी वो यहां पर इनर फेस के अबाउट जो है वो रन करती है। तो रनिंग फेस बोल दीजिए, इनर फेस बोल दीजिए, इनके बीच का डिस्टेंस होता है। सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस नहीं होता है। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा हुआ है what is gauge distance. So gauge distance जो होता है वो दो रेल्स के बीच में सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस नहीं होता है। It is the distance between running faces और inner edges of the rails. तो इनर एजेस के बीच का ये डिस्टेंस आपको कंसीडर करना है as gauge distance. So clear distance between inner faces of two rails near their tops, top के पास में इनर फेसेस के बीच का distance is known as gauge distance. Now depending upon what the distance is, we can classify the gauge as per broad gauge, meter gauge, narrow gauge. So first is broad gauge. Broad gauge is 1.676 metre wide. Broad gauge जो होता है 1.676 मीटर वाइड होता है। जो भी मेन सिटीज होती हैं जहां पर आपको ज्यादा वेलोसिटी चाहिए वहां पे आप ब्रॉड गेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। डेवलप्ड सिटीज के अंदर या डेवलप्ड, डेवलप्ड सिटीज से इंटरकनेक्ट करवाने के लिए ब्रॉड गेज का हम यूज करते हैं। So adopted for main cities and routes of maximum intensity. The speed of locomotive is restricted to 96 to 120 kilometre per hour. इतनी स्पीड यहां पर हो सकती है। Next comes metre gauge. Metre gauge जो है, जैसा नाम खुद बता रहा है, इट इज 1 मीटर वाइड। 1 मीटर वाइड होता है यहां पर, और स्पीड थोड़ी कम हो जाती है। लगभग आप ये कह लीजिए कि यहां पे 96 से 120 थी तो ये 80 किलोमीटर पर आवर तक आ जाती है। तो थोड़े से कम डेवलप्ड एरियाज होते हैं वहां पे मीटर गेज, और कम डेवलप्ड एरियाज या फिर हिली रीजन्स की अगर हम बात करें तो वहां पे आ जाता है आपका नैरो गेज। तो नैरो गेज की जो विड्थ होती है वो 0.7 मीटर होती है। Broad gauge 1.676, metre gauge 1 metre, narrow gauge जो होता है उसकी width inner faces of the rails के बीच का जो डिस्टेंस होता है that is 0.762 metres. Because these metre gauge and narrow gauge ये शुरुआत में बनाए गए थे फॉर अनडेवलप्ड एरियाज और टू कनेक्ट अनडेवलप्ड एरियाज, और मेन जो लाइन थी या ब्रॉड गेज थी वहाँ तक लाने के लिए कि एज अ फीडर गेज वो एक्ट कर पाए, वहाँ तक ट्रैफिक वो लेके आ रहे हैं और फर्दर वो मेन जो आपका ब्रॉड गेज है उसके अंदर आ पाए। लेकिन इसमें बहुत सारे इश्यूज क्रिएट होने शुरू हो गए, बहुत सारे बॉटलनेक्स क्रिएट होने शुरू हो गए कि एक ट्रैक अगर ब्रॉड गेज का जा रहा है और उसके बाद आगे मीटर गेज आ रहा है तो you will need entire set of vehicles for this particular gauge. इसके व्हीकल्स अलग रहेंगे, इसके व्हीकल्स अलग रहेंगे, तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएँगे, बहुत सारे अलग-अलग एक, एक स्टैंडर्ड गेज जो है वो एग्जिस्ट यहाँ पर नहीं कर रहा है। क्लियर? हिल में नैरो या फिर ये कह लीजिए कि जैसे जहाँ पर भी विड्थ अवेलेबल कम है, क्योंकि जो नैरो गेजेस वाले होंगे, नैरो गेज के लिए जो व्हीकल होगा उसके डायमेंशंस भी कम होंगे, उसकी हाइट भी कम होगी, उसकी विड्थ भी कम होगी। ब्रॉड गेज जो है, ब्रॉड गेज के ऊपर लार्ज विड्थ या लार्ज हाइट वाले व्हीकल्स जिनकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी ज्यादा होगी वो वहाँ पर रन कर सकते हैं। तो ये इसके एडवांटेजेस जो है ओवरऑल ज्यादा हैं। फिर उसके बाद फीडर गेज, फीडर ट्रैक, ये नंबर 4 हो जाएगा, ये नंबर 5 हो जाएगा। फीडर ट्रैक गेज जो है ये 0.61 मीटर और स्टैंडर्ड गेज की अगर मैं बात करूँ तो ये 1.4 मीटर का स्टैंडर्ड गेज होता है। तो ये ओवरऑल गेज के जो डिस्टेंसेस हैं ये आपको याद रखने हैं। क्लियर? ये गेज डिस्टेंसेस आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं। यूनिगेज पॉलिसी इंडियन रेलवेज की क्या थी? क्योंकि अगर मल्टी गेज अडॉप्ट करते हैं, ऐसा नहीं है कि अब सारे गेजेस जो हैं वो एलिमिनेट हो गए हैं, अभी भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, लेकिन उनकी लेंथ जो है वो रिड्यूस होती जा रही है, हम फर्दर अपग्रेड करते जा रहे हैं। तो multi gauge system, multi gauge मतलब आपको ब्रॉड गेज भी दिख रहा है, मीटर भी दिख रहा है, नैरो गेज दिख रहा है। इनके कारण बहुत सारे प्रॉब्लम्स आए, बहुत सारे इश्यूज आने शुरू हो गए ऑपरेशन के अंदर भी, मेंटेनेंस के अंदर भी, और नए व्हीकल्स जो बिल्ड हो रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम नए व्हीकल्स बिल्ड करें नैरो गेज वाली रोड्स के लिए, नैरो गेज वाले ट्रैक्स के लिए। तो ओवरऑल एक यूनी गेज मतलब सिंगल गेज वाला सिस्टम अडॉप्ट किया जा सके, तो ये 1992 के अंदर ये अडॉप्ट किया गया कि उसके बाद अब हम ब्रॉड गेज जो है उसी के ऊपर रहेंगे।
अब गेजेस सब शब्द से रिलेटेड, गेज वर्ड से रिलेटेड एक और टर्म आती है which has nothing to do with the gauge, या फिर ये कह लीजिए इनर फेसेस के बीच का जो डिस्टेंस है, इससे रिलेटेड इसका कुछ भी नहीं है। इसका रिलेशन किससे है? लोडिंग गेज हम बोलते हैं कि किसी रेलवे व्हीकल की मैक्सिमम विड्थ या मैक्सिमम हाइट कितनी हो सकती है। तो ब्रॉड गेज के लिए अगर हम बात करें तो जो भी उसके ऊपर रोलिंग स्टॉक होगा या जो भी रेलवे व्हीकल इसके ऊपर जाएगा तो उसकी मैक्सिमम हाइट जो हो सकती है वो हो सकती है 4140 mm। और अगर मीटर गेज की हम बात करें तो उसकी मैक्सिमम हाइट हो सकती है 3.4 मीटर या फिर 3455 mm हो सकती है। अगर आपसे फीट या इंचेस के अंदर पूछे तो 13 फीट 7 इंचेस एंड 11 फीट 4 इंचेस, ऐसे आप याद रख सकते हैं। विड्थ की अगर हम बात करें तो 3.2 मीटर, 2.7 मीटर, ये आप याद रख लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ है। What is loading gauge, definition based भी, न्यूमेरिक वैल्यू बेस्ड भी। So loading gauge has nothing to do rails के बीच में जो इंटर, ये जो डिस्टेंस था इनर फेसेस के बीच में, उससे इसका कोई रिलेशन नहीं है। लोडिंग गेज का रेफरेंस जो है वो है द मैक्सिमम विड्थ और height of a railway vehicle क्या होती है, that is defined by loading gauge. The gauge representing maximum width and height up to which a railway vehicle may be built. The loading gauge represents the maximum width and height to which a rolling stock, namely a locomotive or a coach or wagon, can be built and loaded. Clear? Rolling stock roll कर रहा है, मूव कर रहा है, ट्रैक के ऊपर जो चल रहा है व्हीकल, उसकी बात हो रही है। अब बात आती है रेल सेक्शन। रेल सेक्शन को समझना भी जरूरी है। रेल सेक्शन आप कैसे बताएंगे कौन सा रेल सेक्शन आप अडॉप्ट कर रहे हैं? तो रेल सेक्शन मतलब रेल का क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं, कोई भी रेल जो है उसका क्रॉस सेक्शन देख रहे हैं कि इसके क्रॉस सेक्शन के बारे में आप अगर बोल रहे हैं कि आपको कोई ट्रैक बिछाना है, आपको कोई ट्रैक जो है वो ले ऑफ करना है, तो उसके लिए आप डिफाइन करेंगे कि कौन सा रेल यूज करूं मैं। तो रेल का डेजिग्नेशन क्या है, रेल को डेजिग्नेट कैसे किया जाए? तो रेल का डेजिग्नेशन होता है वेट पर यूनिट लेंथ से, कि कितने वेट पर यूनिट लेंथ वाली रेल आप अडॉप्ट कर रहे हैं। जैसे अगर आप मार्केट में जाते हैं, कोई पाइप खरीदनी है तो आप क्या बताते हैं, साइज बताते हैं, मटेरियल बताते हैं कि किस आपको पीवीसी की पाइप चाहिए, किस साइज की, किस डायमीटर की आपको चाहिए, वो बताते हैं ना। तो वैसे ही अगर आपको रेल का सेक्शन चूज करना है तो आप उसे कैसे बताते हैं, उसके वेट पर यूनिट लेंथ से आप बताते हैं। So rail section is designated by its mass और वेट पर यूनिट लेंथ। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नंबर 1 आपका रेल सेक्शन स्टार्ट होते ही यहां से ही पूछ लिया जाता है। So rails are continuous steel sections. इस स्टील सेक्शन को लेंथ की डायरेक्शन में कंटिन्यू कर दीजिए तो रेल बन जाएगी, और ऐसी दो पैरेलल रेल्स चलती हैं जिनके ऊपर आपका ओवरऑल ट्रेन या फिर जो भी लोकोमोटिव, जो भी, जो व्हीकल है, रेलवे व्हीकल मूव करता है। They form suitable track for train and should be strong enough to bear the stresses developed in the track due to wheel loads, lateral loads and other forces as well.
As variation due to temperature changes. अब अगर आप किसी रेलवे ट्रैक की बात करेंगे तो किसी रेलवे ट्रैक के ऊपर आपको क्या-क्या फोर्सेस देखने को मिलते हैं, रेलवे ट्रैक पे कौन-कौन से फोर्सेस देखने को मिलेंगे। अगर ट्रेन मूव कर रही है तो सबसे पहला तो हो गया वर्टिकल डायरेक्शन में जो इसके ऊपर लोड लग ही रहा है, व्हील लोड जो इसके ऊपर लग ही रहा है वो स्ट्रेस आ जाएगा। दूसरा इसके ऊपर स्ट्रेस कौन सा आ जाएगा कि जब टर्न के ऊपर है, कर्व के ऊपर है, तो कर्व पे जाएगी तो ट्रेन जो है उसके अंदर टेंडेंसी होगी स्ट्रेट मूव करने की, तो इस पर जा जाके ये हिट करेगी। लेटरल लोड जो है वो भी इसके ऊपर लगेंगे। एक्सीडेंटली रेल के मूवमेंट जो होगी, लेफ्ट राइट में जो मूवमेंट होगी उसके कारण भी इसके ऊपर लेटरल लोड्स आएंगे। क्योंकि रेल्स को हमने एक के बाद एक कनेक्ट कर रखा है और पूरा का पूरा है तो मेटल ही उसके अंदर, जब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो टेम्परेचर इंक्रीज करने के कारण उसमें थर्मल स्ट्रेसेस भी आने के चांसेस होंगे। तो जब थर्मल स्ट्रेस आएगा तो उसको कैसे हमें टैकल करना है, तो ऐसे सारे स्ट्रेसेस जो है वो इसके अंदर डेवलप होंगे। And our rail section should be strong enough to withstand all these stresses. तो इन सभी स्ट्रेसेस को वो तभी विदस्टैंड कर पाएगा जब सफिशिएंट अमाउंट ऑफ स्ट्रेंथ इसके अंदर खुद है। अब इसके अंदर कैसे कैसे लोड्स आएंगे, यहां पे लोड आया, कंसंट्रेटेड लोड लगेगा, ये पूरा बकल ना हो जाए, ये सेक्शन बकल ना हो जाए। हमें चाहिए होगा कि इसका एक्सपेंशन जो है, मतलब लेंथ की डायरेक्शन में ज्यादा एक्सपेंड ना कर जाए, लेटरल डायरेक्शन में एक्सपेंड ना कर जाए, वियर एंड टीयर ना हो जाए, इसका टॉप जो है वो उसके ऊपर से मटेरियल जो है वो ना हटने लग जाए। तो ये सारी रिक्वायरमेंट्स रहेगी हमारी एक रेल सेक्शन से। रेल का जो टॉप मोस्ट पोर्शन होता है इसे बोलते हैं हम हेड, और फिर उसके बाद आ, आ जाता है वेब वाला पोर्शन, नीचे वाले पोर्शन को बोल देते हैं foot. So this is head, web, foot. ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं। जैसे एक I section होता है, I section के अंदर टॉप और बॉटम पे हम बोलते हैं फ्लेंज, बीच में होता है वेब। यहां पे हम बोल देते हैं हेड, वेब और नीचे हो जाता है फुट। ये फुट क्योंकि फ्लैट है तो ऐसी रेल को फ्लैट फुटेड रेल बोल देते हैं, फ्लैट फुटेड रेल। अब इनके डेजिग्नेशन की अगर हम बात करें तो डेजिग्नेशंस के अंदर आ जाते हैं broad gauge, metre gauge, narrow gauge. ये टाइप ऑफ गेज हो गया। Type of rail section generally जो अडॉप्ट किया जाता है ब्रॉड गेज के लिए वो 55 आर, 55 से ज्यादा की वैल्यू अगर होगी तो it means वो हैवी सेक्शन है और ज्यादा उसके अंदर वेट आ गया। अगर 60 हम बोलें तो मतलब 60 केजी पर मीटर लेंथ उसका डेजिग्नेशन हो गया और हैवी सेक्शन के अंदर जा रहे हैं। इससे कम पे आ रहे हैं 45, 35, 30, तो मतलब इससे लाइट हो गया कंपैरेटिवली। Are जो है वो आता है रिवाइज्ड ब्रिटिश स्पेसिफिकेशन जो है इसके लिए इस्तेमाल होता है, ये जो आर टर्म यूज होती है यहाँ पर। तो ब्रॉड गेज के लिए 55 आर यूज होता है, ये अब तक ऑब्जेक्टिव के अंदर क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। 55 यहां पर डिनोट कर रहा है कि 55 केजी पर मीटर लेंथ उस रेल का डेजिग्नेशन है। अब रेल सेक्शन के अंदर पहला आ जाता है double headed rail. Double headed rail कुछ इस तरीके से, ऊपर जैसा हेड दिख रहा है वैसा ही यहां पर नीचे आपको हेड दिखाई दे रहा है। इसके डायमेंशंस पूछे हुए हैं एक आध जगह पर, इसके डायमेंशंस पूछे हुए हैं तो एक बार इन पर नजर डाल लीजिएगा। यह आता है आपके पास डबल हेडेड, फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है बुल हेडेड। बुल हेडेड के अंदर जो टॉप का हेड होता है ये बड़ा होता है एज कंपेयर टू बॉटम वाला जो आपके पास होता है। एंड नेक्स्ट आता है फ्लैट फुटेड, जिसका फुट फ्लैट होता है, जैसा अभी हमने थोड़ी देर पहले एक इमेज के अंदर देखा। एक बार चलते हैं इनके डायमेंशंस की ओर कि कैसे कैसे डायमेंशंस यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। इनके डायमेंशंस की बात करें तो टॉप हेड जो है इसका, किसकी बात कर रहे हैं, डब, डबल हेडेड की बात कर रहे हैं। डबल हेडेड में 70 एम एम, 153 एम एम, ओवरऑल इसकी हाइट कितनी, 153 एम एम, या ये याद रख सकते हैं लगभग 15 सेंटीमीटर के आसपास। और मेनली जो पूछता है वो यही पूछता है, टॉप विड्थ पूछ लेता है या ओवरऑल डेप्थ जो है वो पूछ लेता है। ये थिकनेस वगैरह रेयरली ही आस्क्ड है कहीं पे, अभी तक जो पूछी है वो टॉप विड्थ पूछी है। अगर हम बात करें बुल हेडेड की, तो बुल हेडेड के अंदर टॉप विड्थ 68.7 हो गई, वहां पर कितनी थी, 70 थी डबल हेडेड के केस में। बॉटम वाली 63.6 हो गई, यहां पर 70 ऊपर 70 नीचे, दोनों जगह 70 70 था। यहां पर बॉटम वाली 63.6, टॉप वाली 68.7। ओवरऑल जो डेप्थ है इसकी वो हो गई यहां पर 145 mm। एक बार में याद नहीं होगा, जब जब रिवाइज कर रहे हैं तब एक बार देख लीजिएगा, बस ऊपर ऊपर से नजर डाल लेनी है। अगर हम बात करें फ्लैट फुटेड की, क्योंकि इसका फुट जो है वो फ्लैट है, यहाँ पर 66.7 इसकी टॉप विड्थ रहती है, ओवरऑल डेप्थ 143 mm आप याद रख सकते हैं यहाँ पे। तो इतनी सी चीज इसके बारे में याद रखनी है। सो डबल हेडेड रेल के अंदर both heads of rail section are kept equal. In bull headed top head को हैवी बनाया जाता है and lower head is provided with only required quantity of steel, जितना जरूरत है उतना सा प्रोवाइड करते हैं। फ्लैट फुटेड जो होता है, क्योंकि इसका फुट फ्लैट है तो स्टेबल ज्यादा रहता है, अच्छे से ये टिका रहेगा, लेटरल लोड्स के लिए भी ये अच्छे से स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। लेटरल लोड लगेगा तो एकदम से आप इनके अंदर इनकी स्टेबिलिटी देख सकते हैं, इनकी थिकनेस देख सकते हैं। ये 70 mm था, ये कितना है 136.5, ठीक है, 136.5 ऑलमोस्ट डबल हो गया। ज्यादा अच्छी स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है फ्लैट फुटेड जो रेल होती है वो, इसीलिए इंडियन रेलवेज के अंदर मोस्टली जो है वो फ्लैट फुटेड रेल ही इस्तेमाल की जाती है। अभी तो की जाती है, पुरानी जो है उनके अंदर में मोस्टली फ्लैट फुटेड रेल जो है वो यूज की गई। Top head is made slightly less than that of bull headed rail and bottom is made flat footed. Mostly used in Indian Railways because of better rigidity and stiffness to resist lateral and vertical forces. Vertical forces को भी अच्छे से रेजिस्ट करेंगी, लेटरल के अंदर भी इनकी स्टेबिलिटी जो है वो अच्छे से बनी रहेगी, ये रिजिड जो है रहेंगे। It is simple to fix them with sleepers as neither chair nor key is required. अब neither chair nor key is required का मतलब क्या है? अगर आप डबल हेडेड या फिर बुल हेडेड का इस्तेमाल करेंगे तो उसमें आपको ये स्लीपर के साथ एक चेयर असेंबली जो है वो यूज करनी पड़ेगी, एक की यूज करनी पड़ेगी, so as to fit in this entire assembly. एक बार आप इस डायग्राम को देखिए, इसके अंदर आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर नीचे स्लीपर दिखाई दे रहा है। इस स्लीपर के बाद एक चेयर है जिसके अंदर अब ये आपकी जो डबल हेडेड रेल है इसको इसके बीच में रखा गया, जो बीच में गैप था उसको फिल करने के लिए की लगाई गई और फिर चेयर जो है वो यूज की गई, चेयर के ऊपर फिर चेयर बोल्ट से उसको फिक्स कर दिया गया। तो इसकी जरूरत नहीं पड़ती है एक फ्लैट फुटेड रेल के अंदर ये चेयर या की या असेंबली, इसकी जरूरत नहीं पड़ती है। ऑब्जेक्टिव में ऐसे स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं तो उनमें पूछ लेता है। अगर ब्रॉड गेज के लिए जो आप रेल यूज कर रहे हैं उसकी लेंथ होती है 12.8 मीटर। ब्रॉड गेज के लिए जो रेल यूज कर रहे हैं, एक रेल की लेंथ जो होती है वो 12.8 मीटर होती है। अब आप किसी स्टेशन के ऊपर अगर कभी खड़े होंगे, किसी रेलवे स्टेशन के ऊपर अगर आप खड़े हैं और वहां पे ऑब्जर्व करने जाएंगे, चलो देखते हैं 12.8 मीटर है या नहीं है, मास्टर ने बताया था, वहां पे नहीं दिखेगी आपको, वहां पे 12.8 मीटर नहीं दिखेगी। जो स्टैंडर्ड मैन्युफैक्चर की जाती है फॉर ब्रॉड गेज 12.8 मीटर होती है, लेकिन जब उसे यूज किया जाता है तो कॉम्बिनेशन के अंदर यूज करते हैं, उसे बोलते हैं लॉन्ग वेल्डेड रेल, LWR use करते हैं। तो काफी सारी रेल्स को वेल्ड करके इस्तेमाल करके एक सिंगल रेल बना देते हैं, फिर उसके बाद बीच में एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड कर देते हैं ताकि जो भी स्ट्रेसेस आए उन स्ट्रेसेस को, जो भी टेम्परेचर के कारण या एक्सपेंशन के कारण जो स्ट्रेसेस बन रहे हैं उनको वहां पर काउंटरैक्ट किया जा सके और फिर further next long welded rail जो है वो स्टार्ट कर देते हैं। तो यहां पे बात हो रही है बिल्कुल बेसिक यूनिट्स की। तो एक सिंगल रेल जो होती है उसकी लेंथ होती है ब्रॉड गेज के केस में 12.8 मीटर। रेलवे ट्रैक पर देखने जाएंगे शायद इतनी ना दिखे आपको, क्योंकि वो वेल्ड करके कंटिन्यूअस एक लॉन्ग वेल्डेड रेल बना दी जाती है और एक लॉन्ग वेल्डेड रेल के बाद नेक्स्ट लॉन्ग वेल्डेड रेल आपको दिखाई देगी, जिसके अंदर फर्दर जो है आपको वहां पर फिश बोल्ट्स या फिश प्लेट्स दिखेंगे जिसमें जॉइंट्स बने हुए होंगे। क्लियर? जिन दोस्तों ने अभी तक इस session को लाइक नहीं किया है वो session को लाइक कर सकते हैं। चलिए, सो ब्रॉड गेज के लिए 12.8 मीटर, ये बहुत ही बेसिक, बहुत ही छोटे, बहुत ही सिंपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं। मीटर गेज के लिए अगर हम बात करें तो 11.89 मीटर हम कंसीडर करते हैं और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स बनते हैं। न्यूमेरिकल्स कैसे बनते हैं? एक टर्म आती है जिसे बोलते हैं स्लीपर डेंसिटी, उसे क्या बोलते हैं? स्लीपर डेंसिटी बोलते हैं। अब स्लीपर डेंसिटी क्या होती है? स्लीपर डेंसिटी को अगर डिनोट करें इंडिया के अंदर N plus five से लेके एन प्लस सेवन तक अडॉप्ट की जाती है। जैसे अगर मैं बोलता हूं कि स्लीपर डेंसिटी है एन प्लस फाइव, अगर मैं बोलता हूं कि स्लीपर डेंसिटी है एन प्लस फाइव, ब्रॉड गेज के लिए अगर मैं बताऊंगा तो ब्रॉड गेज के लिए इसका मतलब यह हो जाएगा कि एक 12.8 मीटर लेंथ की रेल अगर मेरे पास है अगर एक 12.8 मीटर लेंथ की एक रेल मेरे पास है, इस रेल के अंदर 12.8 अप्रोक्सीमेटली 13 अगर मैं इसको मान लूं, n की जगह अप्रोक्सीमेटली मैं 13 मान लूं, प्लस 5, तो ये मेरे पास आ जाएगा 18। तो स्लीपर डेंसिटी का मतलब है कि n plus five sleepers, n plus five sleepers per unit rail length, या पर रेल कह लीजिए या पर रेल लेंथ कह लीजिए। तो एक रेल लेंथ, अगर मैं ब्रॉड गेज की बात कर रहा हूं, इसका मतलब 12.8 मीटर के अंदर अगर मैं स्लीपर डेंसिटी डिफाइन कर देता हूं n प्लस फाइव है, दैट मींस उसके अंदर 12.8 प्लस 5 या फिर 18 स्लीपर्स बनेंगे। तो इसके अंदर टोटल 18 स्लीपर्स इसके ऊपर रखे होंगे, तभी हमने इसको बोला कि ये n प्लस फाइव डेंसिटी, यहां पर n प्लस फाइव स्लीपर डेंसिटी है। तो अगर मीट, अगर नैरो, अ, मीटर गेज के लिए पूछा जाए तो मीटर गेज के लिए क्या हो जाएगा, यहां पर 11.89 आपको यूज करना पड़ेगा। तो यहां पे जो भी स्लीपर डेंसिटी दी हो, लेट से n प्लस फाइव, n प्लस फोर, n प्लस सेवन कुछ भी दिया है, तो दिस प्लस वो 5 7 जो भी आगे दिया हो वो ऐड कर दीजिएगा, मतलब उतने स्लीपर्स एक रेल लेंथ के अंदर है। अब अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में और क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपसे ऐसे पूछेगा कि इफ स्लीपर डेंसिटी इज, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन क्या पूछेगा, for, for broad gauge track sleeper density is given as, sleeper density is given as n plus 5. How many sleepers, how many sleepers are required for 2 kilometer track? बताइए कितने स्लीपर्स की जरूरत पड़ेगी 2 किलोमीटर के ट्रैक के लिए।
मेरे प्यारे दोस्तों, जो भी नए दोस्त हैं जो पहली बार क्लास देख रहे हैं, कृपा करके यूट्यूब के बेसिक चीजें देखिए। जैसे जिस चैनल के ऊपर आप जाते हैं सिविल 101 पर आप सभी अभी उपस्थित हैं, आपने अपना कीमती समय यहाँ पर दिया है, तो आपको उस चैनल पे जाके क्लिक करना है। एक होता है होम सेक्शन, एक होता है वीडियोस सेक्शन, एक होता है प्लेलिस्ट सेक्शन। उस चैनल के ऊपर यूट्यूब पे ऐसे दिखता है। तो वीडियोस में जाना है, वीडियोस में जाके ऐसे नीचे स्क्रॉल करिएगा तो आपको पुराने सेशंस दिख जाएंगे, कौन-कौन से सेशंस किस किस दिन हुए थे सीक्वेंस में दिख जाएंगे आपको, सीरियल नंबर वाइज दिख जाएंगे। तो कौन सा सब्जेक्ट हो चुका है, कौन सा होने वाला है, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। देखिए, आपको दिया गया है कि स्लीपर डेंसिटी जो है, मतलब n प्लस फाइव स्लीपर्स हैं, n plus five sleepers पर रेल हैं, या फिर ये कह लीजिए कि पर रेल लेंथ में n प्लस फाइव स्लीपर्स हैं। तो अगर आपके पास ब्रॉड गेज है तो ब्रॉड गेज के केस में n की वैल्यू क्या हो जाएगी, रेल लेंथ हो जाएगी 12.8 मीटर्स, 12.8 मीटर्स हो जाएगी। तो आप ये बोलेंगे कि स्लीपर डेंसिटी, आप लिखेंगे कि sleeper density is equal to n plus five, that means 12.8, क्योंकि 2 किलोमीटर के लिए तो मैं पॉइंट में ही रखूंगा इसको, 12.8 प्लस 5, तो ये आ जाएगा मेरे पास 17.8। It means 17.8 sleepers per rail, 17.8 sleepers per rail. या फिर मैं इसे कैसे लिख सकता हूं, just excuse me for 1 minute.
देखिए आई होप अभी ऑडिबल भी होगा और कोई बफरिंग नहीं हो रही है। आपको यहाँ से स्लीपर डेंसिटी से ये पता लगा कि आपको 17.8 स्लीपर्स चाहिए होंगे एक रेल लेंथ के अंदर, या फिर ये कह लीजिए कि 17.8 स्लीपर्स 12.8 मी-, 12.8 मीटर लेंथ के अंदर, 12.8 मीटर लेंथ के अंदर 17.8 स्लीपर्स चाहिए। इसका मतलब यहाँ पर ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, 17.8 स्लीपर्स पर 12.8 मीटर, ये पर रेल का मतलब यही तो हो गया। तो 12.8 मीटर की लेंथ में इतने स्लीपर चाहिए, 1 मीटर के करस्पॉन्डिंग कितने चाहिए होंगे हमें, 17.8 बाय 12.8, तो फिर 2000 मीटर्स या फिर 2 किलोमीटर के करस्पॉन्डिंग कितने चाहिए होंगे, 17.8 बाय 12.8 मल्टीप्लाइड बाय 2000। यहां से सॉल्व कर लीजिए और आंसर बता दीजिए। 2781.25, तो 2781.25, तो इसे होल नंबर में लिख देंगे। तो ऐसा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमसे पूछता है, बस हमें यह पता होना चाहिए कि व्हाट इज स्लीपर डेंसिटी, और अगर ब्रॉड गेज दिया है तो ब्रॉड गेज के केस में हमें पता होना चाहिए कि उस रेल की लेंथ कितनी होती है। अगर हमें ब्रॉड गेज दिया है तो हमें यह पता हो कि उस रेल की लेंथ कितनी है। डन, आगे बढ़े नेक्स्ट। उसके बाद बात आती है, ये रेल लेंथ जरूर याद रखिएगा, 12.8 होती है ब्रॉड गेज के लिए, मीटर गेज के लिए 11.89, as it is objective question exams में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आता है tilting of rails. Tilting of rails क्या होता है कि जो रेल होती है हमारी, उस रेल को हम थोड़ा टिल्ट कर देते हैं, थोड़ा सा उसे इंक्लाइन कर देते हैं, झुका देते हैं। क्यों कर देते हैं ऐसा?
इसको वन इन ट्वेंटी स्लोप के ऊपर टिल्ट प्रोवाइड करते हैं, वन इन ट्वेंटी कि बीस मीटर हॉरिजॉन्टल जाएंगे, एक मीटर वर्टिकल जाना है। इस प्रकार का स्लोप प्रोवाइड करके उसके ऊपर इन, इन रेल्स को टिल्ट कर देते हैं। रीजन क्या होता है कि अगर एकदम सीधी होगी तो उसके ऊपर जब रेल का व्हील चलेगा, अब व्हील कैसा होता है, व्हील कोनिकल शेप का होता है, तो कोनिकल शेप का व्हील जब इसके ऊपर चलेगा तो उसमें भी उसकी वियर एंड टीयर जो होती है वो बहुत ज्यादा होती है। तो वो वियर एंड टीयर को रिड्यूस करने के लिए हम इसको टिल्टिंग कर देते हैं। इसके अंदर एक और टर्म यूज होती है कि ये जो स्लीपर्स है इनको हमने इस स्लोप में काट दिया है, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम एजिंग ऑफ स्लीपर्स। इसे क्या बोलते हैं, एजिंग ऑफ स्लीपर्स। अब ऑब्जेक्टिव में आपसे क्या पूछता है, ऑब्जेक्टिव में पूछता है tilting of rails is done at slope of, फिर स्लोप पूछता है आपसे, या फिर edging of sleepers is done at slope of, तो आपका आंसर हो जाएगा वन इन ट्वेंटी। ये जो आपके पास कोनिंग ऑफ व्हील प्रोवाइड करते हैं ना, ये भी कोनिंग ऑफ व्हील भी वन इन ट्वेंटी के स्लोप के अंदर ही प्रोवाइड होती है। तो ये मेन मेन चीजें थी रेल के बारे में। अब रेल के बारे में नेक्स्ट चीज आती है सिलेक्शन ऑफ रेल, कि आपको रेल कौन सी सिलेक्ट करनी है, तो ये किस चीज पे डिपेंड करेगा, जेनरिक से फैक्टर्स है कि आपकी ट्रेन की स्पीड कितनी होगी, स्पीड पे भी डिपेंड करेगा ना कि उस स्पीड की ट्रेन को वो विथस्टैंड कर पाए, क्योंकि जब एक फास्ट मूविंग ट्रेन चलती है, जब वो चलना स्टार्ट करेगी, जब वो कंटिन्यूअसली चल रही है, तो उस दौरान वो क्या करेगी, उस रेल की लेंथ के अलोंग लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन में फोर्सेस लगाती हैं। जैसे अगर ट्रेन शुरू हुई, जैसे ही ट्रेन रन करना स्टार्ट कर रही है, तो ये व्हील जब ऐसे रोटेट करेगा तो इसको पीछे की डायरेक्शन में पुश करेगा। अगर ट्रेन के ब्रेक्स अप्लाई हो रहे हैं, वो रुक रही है, तो उस केस में वो इसको आगे की डायरेक्शन में लेके जाएगी। और जब ट्रेन कंटिन्यूअसली चल रही थी तो उसके अंदर वेव मूवमेंट होती है, रेल के अंदर क्या होती है, वेवी मूवमेंट होती है, वेव वाली मूवमेंट होती है। इस मूवमेंट को ध्यान से देखेंगे अगर आप कभी भी, अगर ट्रेन किसी ट्रैक से गुजर रही हो और आप थोड़ा सा ऐसे डिस्टेंस पे हो कि उस ट्रैक को आप क्लियरली देख पाओ, तो आप ऑब्जर्व करना जैसे ये व्हील आएगा, जैसे ही ये व्हील इस रेल के ऊपर आता है ना, तो यहां पर ये थोड़ा सा इसको डिप्रेस कर देता है, वो रेल थोड़ी सी डिप्रेस हो जाती है, नीचे हो जाती है। अब उस डिप्रेशन के अंदर जब ये आता है तो ये फर्दर आगे की डायरेक्शन में ये चलता भी जा रहा है, तो ये इस वेव को आगे पुश करता हुआ भी चलता है, तो पूरी रेल जो है इसके ऊपर भी एक तरीके से वेवी मोशन जो है वो भी चलता है। तो इस प्रकार के सारे स्ट्रेसेस को वो बियर कर पाए, स्पीड ऑफ ट्रेन के ऊपर ये डिपेंड करेगा, गेज ऑफ ट्रैक के ऊपर डिपेंड करेगा, गेज कितना है। अब गेज अगर बड़ा होगा तो it means इसके ऊपर बड़े साइज के व्हीकल्स आ सकते हैं, बड़े साइज के व्हीकल्स आएंगे तो ज्यादा लोड आएगा उनके ऊपर, तो वो भी यहां पर गेज ऑफ द ट्रैक पर। Axle load and nature of traffic, nature of traffic passenger train ज्यादा जा रही है वहां पर या गुड्स ट्रेन ज्यादा जा रही है, तो इनके ऊपर भी डिपेंड कर जाएगा। टाइप ऑफ रेल कौन सी चूज करनी है आपको, तो उस पर भी है, फ्लैट फुटेड चाहते हैं, बुल हेडेड चाहते हैं या फिर डबल हेडेड चाहते हैं, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। स्पेसिंग ऑफ स्लीपर्स, अब स्लीपर्स कितनी कितनी दूर आपने प्रोवाइड किए हैं, जितने स्लीपर्स पास में प्रोवाइड करेंगे कॉस्ट बढ़ जाएगी, लेकिन स्लीपर जितने दूर प्रोवाइड करेंगे तो उतना ही लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ज्यादा दूर दूर प्रोवाइड कर दिया गया, तो रेल्स जो हैं वो उनके अंदर ये कह लीजिए सैग या फिर उनके अंदर डिफॉर्मेशन जो आएंगे वो ज्यादा होंगे, वेव्स जो बनेंगी वो ज्यादा बनेंगी। Maximum permissible wear and tear वो कितना चाहते हैं, तो वैसे तो आईआरसी कहता है पांच परसेंट से ज्यादा वियर एंड टीयर जो है वो नहीं होना चाहिए, सो मैक्सिमम परमिसिबल वियर बताया जाता है। नेक्स्ट कि रेल को सिलेक्ट करने का एक जेनरिक रूल होता है, आपको कौन सी रेल सिलेक्ट करनी है इसका एक जेनरिक सा रूल अडॉप्ट किया जाता है। जो रेशियो अडॉप्ट की जाती है ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, वो रेशियो है वन अपॉन फाइव वन जीरो। बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो ध्यान दीजिए, थोड़ा फोकस कर लीजिए। In India the ratio is one in five one, one in पांच सौ दस, एक अपॉन पांच सौ दस ये रेशियो रहता है, जिसमें हम ये बोलते हैं कि वेट ऑफ रेल कितना होगा with respect to locomotive axle load in tons. अब locomotive axle load in ton क्या है, आप कैसे डिफाइन करेंगे, आप कैसे डिफाइन करेंगे कि किसी व्हीकल के अंदर वेट कितना है, तो वो हम ऐसे डिफाइन करेंगे ना कि एक व्हीकल, जैसे अगर मान लीजिए कार है हमारे पास, तो कार जो होती है, कार के दो फ्रंट में व्हील्स होंगे और दो रियर व्हील्स होंगे। फ्रंट वाले दोनों व्हील्स आपस में कनेक्टेड होंगे, रियर वाले आपस में कनेक्टेड होंगे। तो दो व्हील्स की असेंबली जो कनेक्टेड है तो वो किससे कनेक्टेड है, एक्सेल से कनेक्टेड है। तो एक एक्सेल के ऊपर कितना लोड आ रहा है इसके अकॉर्डिंग हम डिजाइन करते हैं, जो भी हमारे डिजाइन के क्राइटेरिया चलते हैं एक्सेल लोड के ऊपर चलते हैं। तो एक रेल का वेट, अब रेल को किससे डेजिग्नेट कर रहे हैं, वेट पर मीटर लेंथ से डेजिग्नेट कर रहे हैं ना, रेल बता रहे हैं कि कौन सी रेल चूज करें, तो कितने वेट पर मीटर लेंथ वाली रेल होनी चाहिए, तो वेट ऑफ द रेल उस अकॉर्डिंग यहां रखा हमने। लोकोमोटिव के एक्सेल लोड कितना है, पूरे लोकोमोटिव पर कितना लोड आ रहा है, फिर उसके एक इंडिविजुअल एक्सेल पर कितना आएगा, तो उसके अकॉर्डिंग वो एक्सेल लोड कितना है ये हम यहां पर रख रहे हैं। तो weight of the rail in tons upon locomotive axle load, इसको वन अपॉन फाइव वन जीरो ले लीजिए, या फिर आप यूं कह लीजिए कि जो लोकोमोटिव का वेट होना, लोकोमोटिव के एक एक्सेल के ऊपर जितना वेट आ रहा हो उसको फाइव वन जीरो से डिवाइड कर दीजिए, उतना आपकी रेल का पर मीटर लेंथ वेट होना चाहिए। समझ में आया? जो भी आपका लोकोमोटिव का एक एक्सेल का वेट हो डिवाइड बाय फाइव वन जीरो कर देंगे तो रेल का वेट पर मीटर लेंथ उतना होना चाहिए। So a general rule adopted is to specify a certain constant value of the ratio between weight of the rail and the locomotive axle load which is taken as five one zero. Question के एक एग्जांपल है, स्टैंडर्ड सा एग्जांपल जो हम हमेशा कंसीडर कर लेते हैं। तो two two point eight six ton अगर आपके पास लोकोमोटिव एक्सेल लोड है तो weight of rail Weight of rail upon weight of या फिर weight of axle of locomotive, ये अडॉप्ट करेंगे हम वन अपॉन फाइव वन जीरो। अब यहां से हमने वेट ऑफ रेल बताया, जो यूनिट आप इसकी यूज कर रहे हैं वही यूनिट आपकी वेट ऑफ रेल की आ जाएगी। तो अगर आपने 22.86 टन बोला तो 22.86 टन का मतलब 1000 केजी, तो इतने केजी अपॉन 510। तो यहां से आंसर बता दीजिए 44.8 केजी। तो मतलब आपको जो रेल अडॉप्ट करनी है 44.8 केजी, 44.8 केजी वाली वाला जो सेक्शन है वो आपको अडॉप्ट करना है। It means इससे थोड़ा ज्यादा जो अवेलेबल है नेक्स्ट, अब ऐसे थोड़ी ना है कि हम 44.8 वाला ही हम अडॉप्ट करेंगे, इससे नेक्स्ट अवेलेबल 45 है वो यूज कर सकते हैं, 50 यूज करना चाहें वो यूज कर सकते हैं, जो नेक्स्ट अवेलेबल इससे ज्यादा वाला हो वो सेक्शन हम चूज कर लेंगे। सिंपल, कुछ मुश्किल नहीं है अभी तक। डन। नेक्स्ट, उसके बाद बात आती है कोनिंग ऑफ व्हील्स की, कि व्हील्स की कोनिंग क्यों की जाती है। पहली चीज तो हमने बोली थी कि ये स्लीपर्स की एजिंग कर देते हैं, स्लीपर्स को ऐसा स्लोप प्रोवाइड कर देते हैं यहाँ पे जिससे कि हमारी रेल्स को टिल्ट करके हम रखें, रेल्स को ऐसे टिल्ट कर देंगे, वो रख देंगे। ये टिल्टिंग क्यों की थी? टिल्टिंग तो इसलिए की थी कि इस रेल के सरफेस पे वियर एंड टीयर मिनिमम हो। उसके बाद बात आती है कि हम व्हील्स जो होते हैं, रेल का जो व्हील होता है उसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एकदम फ्लैट नहीं होता है, वो वो ऐसे कोनिकल शेप का होता है, या यूं कह लीजिए कि ऐसे कोन बनता है, उसके अंदर क्या बनता है, एक कोन बनता है। अगर हम उसको आगे एक्सटेंड कर दें तो ये जो कोनिंग करते हैं, ये कोनिंग करते हैं वन इन ट्वेंटी के एंगल के ऊपर, वन इन ट्वेंटी के स्लोप के ऊपर हम ये कोनिंग करते हैं। अब ये ऑलरेडी टिल्टेड था वन इन ट्वेंटी पे और ये स्लोप हमने प्रोवाइड कर दिया वन इन ट्वेंटी पे, ओवरऑल हमारी असेंबली हॉरिजॉन्टल हो गई। एक चीज तो ये। अब ये स्लोप प्रोवाइड ही क्यों किया हमने? ये स्लोप हमने इसलिए प्रोवाइड किया कि बाय एनी चांस, ये कोनिंग ऑफ व्हील्स क्यों करते हैं? कोनिंग ऑफ व्हील्स हम इसलिए करते हैं कि बाय एनी चांस ऐसा हुआ कि किसी रीजन से, किसी कारणवश लेटरल मूवमेंट हो गया। अब मैंने व्हील थोड़ा ज्यादा ही बड़ा बना दिया, विड्थ उसकी ज्यादा बड़ी बना दी बस समझाने के लिए। अब आप यूं देखिए, पहले जब वो ट्रैक के ऊपर चल रहा था तो मान लीजिए ये वाला डायामीटर एक्ट कर रहा था, ये वाला डायामीटर एक्ट कर रहा था, जिसे मैं बोल देता हूं मीन डायामीटर, डी एम बोल देता हूं। सिमिलरली यहां पर जब ये मूवमेंट कर रहा था, व्हील्स चल रहे थे, तो यहां ये डायामीटर एक्ट कर रहा था डी एम। इसके ऊपर ये जो एक्स्ट्रा वाला पोर्शन, एक्स्ट्रा विड्थ जो नीचे की तरफ प्रोवाइड की रहती है, इसे बोलते हैं फ्लेंज बोलते हैं। तो ये फ्लेंज क्या काम करता है कि अगर बहुत ज्यादा लेटरल मूवमेंट हुआ, एक्सीडेंटल मूवमेंट एकदम से अगर इधर हुआ, तो ये फ्लेंज जो है इस रेल के साथ टकरा जाएगा और उसको प्रिवेंट कर देगा डी रेल होने से, पटरी से नीचे उतर जाने से ये प्रिवेंट कर देगा, डी रेल होने से ये बचा देगा ये फ्लेंज। तो ये तो काम हो गया इस फ्लेंज का। तो फ्लेंज एक्सीडेंटल केसेस के अंदर सेफ्टी को इंश्योर कर रहा है। अब ये व्हील्स की कोनिंग हमें कैसे मदद करती है, कोनिंग ऑफ व्हील्स कैसे मदद कर रही है? जब ये एंटायर असेंबली घूम रही है, ये जब ट्रेन चल रही होगी तो उस वक्त ये एंटायर असेंबली घूम रही होगी। अगर किसी कारण से ये पूरा का पूरा एक्सेल इधर मूव करता है, पूरा का पूरा एक्सेल हम मान लेते हैं कि वो लेफ्ट साइड में मूव करता है, तो जब लेफ्ट साइड में मूव करेगा तो अब इस डी मीन वाले डायामीटर की जगह कुछ ये डायामीटर एक्शन में आ जाएगा। इसे मैं डी एल से या डी लार्ज वाला डायामीटर डिनोट कर देता हूं मैं। तो ये लार्ज डायामीटर एक्शन में आ जाएगा, मीन के रिस्पेक्ट में बड़ा डायामीटर इधर आने शुरू हो जाएगा। और क्योंकि ये एंटायर असेंबली उधर चली गई तो अब मीन डायामीटर की जगह यहां पर जो टच होगा वो कौन टच होगा, इसे बोल देता हूं स्मॉल डायामीटर, क्योंकि ये मीन के रिस्पेक्ट में छोटा डायामीटर है, ये कांटेक्ट में आ जाएगा। अब ये पूरी असेंबली अगर एक रेवोल्यूशन लेगी, अगर ये एक बार घूमता है पूरा का पूरा एक्सेल, तो इस केस में यहां पर तो लार्ज वाला डायामीटर इधर कांटेक्ट में आ गया, इसका मतलब टू पाई आर कह लीजिए या फिर पाई इंटू डीएल कह लीजिए, ये तो इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। और इस तरफ अगर हम देखें तो pi into D small S D S, मतलब ये इतना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। अब कैसे पॉसिबल है कि एक ऐसी पूरी असेंबली जो कि एक साथ ही जुड़ी हुई है, एक ही एक्सेल के ऊपर है, एक ही रेवोल्यूशन ले रही है, लेकिन ये ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करे ये वाला व्हील, ये कम डिस्टेंस ट्रेवल करे ये वाला व्हील, तो ऐसा पॉसिबल हो नहीं पाएगा। वो वापस से ऐसे रोटेट कर नहीं पाएंगे ऐसे कि ये ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करे ये कम करे, इसीलिए वो वापस खिसक कर अपनी लोकेशन के ऊपर आ जाएगा, री एडजस्ट हो जाएगा, वापस सेंटर ऑफ द रेल के ऊपर वो अलाइन यहां पर, और सेंटर ऑफ द व्हील के ऊपर ये अलाइन यहां पर हो जाएगा। समझ में आया? दोबारा से सुन लीजिए। अगर हम ये बोलते हैं कि पहले ये मीन डायामीटर या बीच में कोई भी डायामीटर मान लीजिए जो एक्शन में था, जो यहां पर इसके कांटेक्ट में था जब ये मूव कर रही थी ट्रेन, एक्सीडेंटली क्या हुआ, ये पूरा एक्सेल लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो गया। अगर ये पूरा लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाता है तो अब मीन डायामीटर की जगह एक लार्ज डायामीटर एक्शन में आ जाएगा, और इस तरफ अगर हम देखेंगे तो मीन डायामीटर की जगह एक छोटा डायामीटर एक्शन में आ जाएगा। अब ऐसा कैसे पॉसिबल है कि पाई इंटू डीएल ये वाला व्हील ज्यादा डिस्टेंस कवर कर रहा है, ये वाला व्हील पाई इंटू डीएस छोटा डिस्टेंस कवर कर रहा है, ये पॉसिबल हो नहीं पाएगा। इसी कारण से वापस जो है ये रीएडजस्टमेंट जो रीएडजस्टमेंट हो जाएगा, ये एक्सेल या फिर ये व्हील असेंबली वापस रेल के रेल लाइन के सेंटर के अंदर अलाइन हो जाएगी अपने आप को। तो इसीलिए हम कोनिंग ऑफ व्हील प्रोवाइड करते हैं। Wheels of the train are coned at an angle of 1 in 20 as well as the rails are also laid at an angle of 1 in 20. Rails का एंगल भी 1 in 20 था, इसकी कोनिंग ऑफ व्हील भी 1 in 20. Its purpose, it's किसका? कोनिंग ऑफ व्हील्स का पर्पस क्या है कि train wheel can move at the centre of rail. ये जो रेल्स हैं इनके सेंटर में ये मूव कर पाए properly. If due to any sideway effect, if the wheels of train will move sideway, then the diameter of sideway wheel will increase and other wheel will decrease. कि एक का डायमीटर इंक्रीज कर जाएगा, एक का डायमीटर रिड्यूस हो जाएगा। Hence length traveled by both wheels will be unequal, which results in diverting back the wheel to its center. It also helps similarly when the train moves on any curve. जब किसी कर्व के ऊपर भी मूव करेगी तो भी ये मदद करेगा। अब कर्व के ऊपर कैसे मदद करेगा? सिमिलर सिनेरियो चलेगा। जब कर्व के ऊपर अगर ट्रेन जाएगी तो कर्व के ऊपर उसकी टेंडेंसी होगी इस डायरेक्शन में मूव करने की, क्योंकि अब रेलवे के अंदर ऐसा थोड़ी ना है कि कार की तरह एकदम हमने वैसे ही प्रॉपर पूरा स्टीयरिंग अगर घुमाया तो पूरे के पूरे व्हील्स घुमा दिए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो जब कर्व के ऊपर भी जाता है ना वो, तो कर्व पे भी यही सिनेरियो बनेगा कि वो सीधा सीधा जा रहा है और इसी, इसी टाइप के राइट टर्निंग कर्व के अंदर अगर हम ऑब्जर्व करते हैं तो ये वाला व्हील ऐसे सीधा सीधा जाने की कोशिश करेगा। जब ये वाला व्हील ऐसे सीधा सीधा जाएगा, इधर वाले व्हील के लिए डायमीटर छोटा होता जाएगा, इधर वाले के लिए बड़ा होता जाएगा। जब ऐसा होगा तो उसके लिए पॉसिबल नहीं होगा कि एक तरफ वाला जो है वो ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करे, दूसरे वाला डिस्टेंस ट्रेवल कम करे, तो ऐसा पॉसिबल हो नहीं पाएगा। तो उस केस में क्या होगा, आप, आप इमेजिन करना कि यहां वाला जो व्हील अगर ऐसे घूम रहा था वो स्लिप, वो आगे की डायरेक्शन में चलेगा और ये पीछे की डायरेक्शन में थोड़ा स्लिप कर जाएगा, जिसके कारण ओवरऑल यहां पर जो मूवमेंट है टर्निंग की वो भी हो जाएगी, थोड़ा सा स्किडिंग जो है वो भी यहां पर ऑब्जर्व होगी टर्न के केस में। और वो रेल जो है अब मतलब ऐसे स्किडिंग इस वजह से नहीं होगी कि वो स्टीयरिंग की तरह घूम ही गया, ओवरऑल जैसे जैसे मूवमेंट होता जा रहा है उस लोकोमोटिव का, तो वैसे वैसे उसकी थोड़ी थोड़ी स्किडिंग जो है वो यहां पर ऑब्जर्व होगी। तो टर्न के ऊपर, कर्व के ऊपर जो है ये मदद करता है कोनिंग ऑफ व्हील्स रेल को मूव करने में। ठीक है, एजिंग इसलिए प्रोवाइड की ताकि हम रेल्स को टिल्ट कर सकें, इसलिए इस स्लीपर की एजिंग प्रोवाइड की।
नेक्स्ट, उसके बाद बात आती है hogging and buckling of rails. क्या होता है hogging and buckling of rails के अंदर ये होता है कि अगर दो रेल्स को कनेक्ट कर रखा था और इन रेल्स को एक फिश प्लेट से हम ज्वाइन करते हैं, ये फिश प्लेट्स अगर आप रियल टाइम किसी रेलवे स्टेशन पे जाके देखेंगे तो बहुत लंबे डिस्टेंस बाद दिखेगी। ऐसा नहीं है कि हर 12.8 मीटर बाद दिख जाएगी, नहीं, वो लॉन्ग वेल्डेड रेल हम वहां पर यूज करते हैं। बहुत सारी रेल्स को वेल्ड कर रखा होता है और एक लॉन्ग वेल्डेड रेल के बाद जाकर यहाँ पे आपको फिश प्लेट्स देखने को मिलेगी, जहां पे हम ये एक्सपेंशन जॉइंट्स और ये प्रोवाइड करते हैं। तो अगर कोई फिश प्लेट लूजली पैक्ड है, इसके ऊपर जब रेल का व्हील आएगा, ट्रेन का जब व्हील आएगा इसके ऊपर, तो उसके कारण ये क्या हो जाएगी, हॉग हो जाएगी। उसके कारण यहां पर अगर ये अच्छे से पैक्ड नहीं है, ये लूज थी फिश प्लेट या यहां के बोल्ट्स लूज थे, तो उसके कारण इसकी हॉग हो जाएगी यहां पे, तो हॉगिंग ऑफ रेल हो गया। अब बकलिंग ऑफ रेल क्या होता है? बकलिंग ऑफ रेल के अंदर अगर आपने बीच में एक्सपेंशन जॉइंट नहीं दिए, अगर आपने एक्सपेंशन जॉइंट नहीं दिए, टेम्परेचर स्ट्रेसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए, अब वो रेल बेचारी एक्सपेंड हो नहीं पा रही है लेंथ की डायरेक्शन में, तो, तो वो साइडवेज डायरेक्शन में ऐसे बकल कर जाएगी। तो बकलिंग के अंदर तो लेंथ की डायरेक्शन के परपेंडिकुलर या लेंथ के लेटरली रेल का मूवमेंट हुआ, और इसके अंदर एंड्स जो है लूज फिश प्लेट्स जहां पर थी वहां से ये मुड़ गया। तो this is hogging of rails. Buckling of rails के अंदर लेंथ के लेटरल डायरेक्शन के अंदर रेल्स का मूवमेंट हो गया। So when the rail gets out of their original position, original position से ये बाहर चली गई due to insufficient expansion joints gap, the phenomena is known as buckling of rails. Objective में क्वेश्चन पूछेगा buckling of rails occurs due to, तो टेम्परेचर स्ट्रेसेस के कारण। Hogging of rails occurs due to loose fish plates, उसके कारण होता है। तो ये बेसिक सी चीज आपको याद रखनी है। नेक्स्ट फिनोमिना आता है कि रेल, अभी रेल को पढ़ रहे हैं कि रेल के साथ क्या-क्या हो रहा है। पहले टाइप ऑफ रेल के बारे में बात किया, फिर रेल को सेलेक्ट कैसे करेंगे इसके बारे में बात की, और फिर रेल के साथ क्या-क्या इश्यूज होते हैं इसके बारे में बात कर रहे हैं। तो अब नेक्स्ट आता है creep of rail. Creep of rail क्या होता है? क्रीप बोलते हैं लॉन्गिट्यूडिनल डायरेक्शन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रेल का मूवमेंट, ये था बकलिंग ऑफ रेल। इसका बेंड हो जाना यहां पर वो था हॉगिंग। क्रीप होता है इसकी लेंथ की डायरेक्शन में पूरी की पूरी रेल खिसक जाए, आगे मूव कर जाए अगर, या पीछे मूव कर जाए, तो रेल की मूवमेंट अगर ऐसे लेंथ की डायरेक्शन में चले उसे क्रीप ऑफ रेल बोलते हैं। अब क्रीप ऑफ रेल के अंदर आपको वर्ड याद रखना है longitudinal movement of rail. Longitudinal movement of rail in a permanent track due to the rolling stock, या जो भी रेलवे व्हीकल्स मूव कर रहे हैं उसके ऊपर, उनकी मूवमेंट के कारण लेंथ की डायरेक्शन में वेदर फॉरवर्ड और बैकवर्ड, तो इसे हम बोलते हैं क्रीप ऑफ रेल। अब क्रीप ऑफ रेल किस कारण से हो, हो सकता है? पहला दिया जाता है ड्रैग थ्योरी। ड्रैग थ्योरी क्या होती है? ड्रैग कर देना, ड्रैग कर देना इन द सेंस कि जब ये रेलवे इंजन या लोकोमोटिव या कोई भी रेल व्हीकल मूव करेगा, जब आगे की डायरेक्शन में जा रहा है तो ये इसको पीछे की डायरेक्शन में पुश करेगा।
तो लेंथ की डायरेक्शन में रेल पीछे पुश हो गई, पहला रीजन हो गया। दूसरा रीजन हुआ कि जब रुकेगा, अगर वो लोकोमोटिव रुका, when the train stops, when the train stops, तो उस केस में वो उसको आगे की डायरेक्शन में लेके जाएगा। जब लोकोमोटिव चला तब तो वो उसको पीछे की तरफ पुश कर देगा। जैसे आप अगर चलते हैं तो आप ग्राउंड को ऐसे पीछे की तरफ धकेल देते हैं ना, एक्शन रिएक्शन वो फिजिक्स वो वाली बात पे अभी मत जाइएगा, बस इतना समझने की कोशिश करिएगा पीछे की डायरेक्शन में पुश कर रहे हैं। वैसे ही जब ब्रेक्स लगेंगे तो ये आगे की डायरेक्शन में पुश हो जाएगा। नेक्स्ट थ्योरी, दूसरे टाइप की थ्योरी जो है वो इस क्रीप, क्रीप क्यों आ रहा है उसको एक्सप्लेन करने की जो दूसरी थ्योरी है वो दूसरी थ्योरी आती है कि अगर मान लीजिए यहां पर लूज प्लेट्स थी, लूज कनेक्शंस थे, तो यहां पे आके हॉगिंग होगी, ये रेल बेंड होगी और ये रेल जैसे ही बेंड होगी तो ये व्हील आके इसके ऊपर हिट करेगा, ये व्हील आके इसके ऊपर हिट करेगा, जिसके कारण ये एकदम से आगे की डायरेक्शन में मूव कर जाएगा। कंटिन्यूअस मूवमेंट्स में जहां पर भी जॉइंट्स वीक थे, इन जॉइंट्स की हॉगिंग होगी, हॉगिंग होने के कारण ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में इसको हिट कर देगा। जब ये व्हील सीधा इसके ऊपर आके हिट करेगा, ये इसको आगे फर्दर पुश कर देगा। तो इसको बोलते हैं percussion theory. So creep is developed due to the impact of wheels at the rail end. इस रेल एंड के ऊपर आकर वो हिट करता है। When the wheels leave the trailing rail, trailing मतलब पीछे वाली रेल को जैसे ही व्हील लीव करता है तो आगे वाली जो रेल होती है, लीडिंग रेल जो होती है, इस रेल के ऊपर आके वो हिट कर जाता है, जिसके कारण इस रेल को आगे वाली लीडिंग रेल जो है इसको वो फर्दर आगे पुश कर देगा, जिसमें क्रीप आ जाता है। तीसरी थ्योरी एक्सप्लेन की जाती है जो कि वेव थ्योरी। वेव थ्योरी में क्या है कि आप अगर बिल्कुल एकदम बहुत ही ज्यादा अच्छे से ऑब्जर्व करेंगे अगर रेल के सेक्शन को, when the rolling wheels are moving on this rail, तो उसके कारण क्या होगा, यहां पर छोटी-छोटी वेव्स बनती रहती हैं। अब ये वेव्स बनेगी जहां पर व्हील एग्जिस्ट कर रहा है उस व्हील के जस्ट नीचे वेव बनेगी, कुछ कुछ अमाउंट में इसका रोटेशन भी चल रहा है, फर्दर फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट भी चल रहा है व्हील का, और यहां पर वेव भी बनी हुई है, तो ये इस वेव के अंदर यहां पे इसको फर्दर आगे पुश करती हुई जाएगी। तो ये जो कंटिन्यूअस वेव्स बन रही थी और उस वेव वाले गड्ढे के अंदर, उस वेव वाले डिप्रेशन के अंदर व्हील प्रेजेंट था, वो फर्दर उसको आगे पुश करते हुए लेके जा रहा है, तो जिसके कारण क्रीप ऑफ रेल हमें ऑब्जर्व करने को, देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये तीन कारण, तीन थ्योरी से इसको एक्सप्लेन किया जाता है क्रीप ऑफ रेल को। पहला ड्रैग थ्योरी, इंजन स्टार्ट होगा तो पीछे की डायरेक्शन में मूव करेगा, जब स्टॉप होगा ब्रेक लगेंगे, आगे की डायरेक्शन में रेल को पुश कर दिया जाएगा। दूसरा परक्यूशन थ्योरी, जिसके अंदर एक ट्रेलिंग रेल जो है उसके अंदर डिप्रेशन आने के कारण, उसकी हॉगिंग होने के कारण लीडिंग रेल जो है उसके ऊपर आके व्हील हिट कर जाता है, जिसके कारण इसकी मूवमेंट हो जाती है। And third is wave theory, continuous rolling stock के कारण वेव्स बनती है, उस वेव के डिप्रेशन के अंदर व्हील होता है जो फर्दर उसको आगे कैरी फॉरवर्ड करते हुए लेके जाता है, जिसके कारण ओवरऑल आपकी रेल जो है वो लेंथ की डायरेक्शन में मूव कर जाती है, which is known as creep of rail.
नेक्स्ट आता है wear of rail. Wear of rail जो आईआरसी या Indian rail, IR sorry Indian railways, IRC नहीं इंडियन रेलवेज जो आपका स्पेसिफिकेशन है आईआरएस, वो आपको क्या बताता है, आईआरसी हाईवे के अंदर यूज किया था हमने, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंडियन रेलवे स्पेसिफिकेशन आईआरएस की बात कर रहे हैं। तो वो स्पेसिफाई ये करता है permissible limit of rail wear is 5% by weight, 5% से ज्यादा वियर एंड टीयर उसके अंदर नहीं होना चाहिए। फिश प्लेट्स की अगर हम बात करें तो फिश प्लेट्स जो होती हैं आपकी, उसके अंदर दो रेल्स जहाँ पर आकर ज्वाइन हो रही हैं वहाँ पर फिश प्लेट का यूज करेंगे, एक प्लेट रेल के इस तरफ, एक प्लेट उस तरफ, तो टोटल ओवरऑल आपके पास दो फिश प्लेट यूज होंगी। चार बोल्ट्स कम से कम यूज करते हैं हर रेल की तरफ, यहाँ पर दो इधर दो इधर मिनिमम है, इतने तो मिनिमम है कि आपको यूज करने ही करने हैं। अगर आप ये यूज नहीं करते हैं, एक एक यूज कर लेंगे तो उसके कारण यहाँ पर मूवमेंट्स आ सकती हैं, उसके कारण यहाँ पे मूवमेंट्स आ सकती हैं, जॉइंट जो है वो इतना रिजिड यहाँ पर नहीं बन पाएगा। तो कम से कम चार यूज करेंगे, दो फिश प्लेट यूज करेंगे, चार बोल्ट्स कम से कम यूज करेंगे हम इसके ऊपर। So pair of fish plates are design section which are used in rail joints to maintain the continuity of rails and to provide expansion and contraction of rails due to temperature variation. These plates bear vertical and lateral stresses without distortion and resist wear. चलो नेक्स्ट, स्लीपर्स और उसके आगे की कहानी, टाइप्स ऑफ स्लीपर, ये कल के session के अंदर डिस्कस करेंगे। अभी आज के लिए इतना ही, इतना आप जरूर रिवाइज कर लीजिएगा क्योंकि ये थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन है, ज्यादा न्यूमेरिकल पोर्शन यहाँ पर नहीं आया है। और ठीक है, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट session में, तब तक के लिए take care, bye bye, good night. आपने अब अगर अभी तक इस session को लाइक नहीं किया तो इस session को लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ भी आप इसे शेयर कर सकते हैं। तो कल के session में स्लीपर्स और आगे हमारा लॉन्ग वेल्डेड रेल और न्यूमेरिकल पोर्शन जो है वो कल के session में स्टार्ट हो जाएगा। सो मेक श्योर जितना अब तक पढ़ा है वो आप रिवाइज करके आए। Thank you so much, take care, bye bye, good night.